नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर एक बार स्वागत है एक और महत्पून आईरवेडिक जानकारी के साथ जी हाँ दोस्तों आज का हमारा टोपिक है अंगूर खाने के फायदे जानकर आप दंग रहे जाएंगे अंगूर यानिकी ग्रैप्स एक फल है जिसको कई तरह से खाया जा सकता है यह कई तरह के रंगों में आपको उपलब्ध है जिनका परयोग जैम और जूस बनाने में किया जाता है इसका लावा इससे किश्मिस और वाइन भी बनाए जाती है कुछ तरह के अंगूर छोटे छोटे और बेरियों की तरह होते हैं अंगूर का स्वाथ बहतरी नहीं होता है और किश्मिस तो ज्यातातर लोग पसंद ही करते हैं जिसको उप्योग वेंजिनों में किया जाता है यह कही तरह की बिमारियां जैसे कैंसर, कब्स, हार्ट अटे किर्दी रोगों को दूर रख सकते हैं इसमें एक खास घटक फ्लेवोनॉइड होता है जो प्रकृतिक दर्द नाशक का काम करता है लिप्रो प्रोटीन की वज़े से होने वाले धिमेज को बचने में अंगूर का फल सायक होता है इसके लवा इसमें कलोस्ट्रोल के स्थर को सही रखने का गौन भी मौजूद है कौर सेटीन कैंसर रोधी माना जाता है इसलिए अगर आप कैंसर की अशंका से बचना चाहते हैं तो आपको निश्चित रूप से अंगूर का सेवन करना चाहिए शरीर में होने वाली मिनरल की कमी को भी इससे दौरा पूरा किया जा सकत यह कमजोर हड़ियों की समस्या को भी आपकी दूर घड़ता है जी हां अंगूर फायदमन है कबसे बचाने के लिए अंगूर में अतरित मातर में पानी एर मिनरल्स होते हैं जो शरीर में जाकर लाग परदान करते हैं अगर अंगूर का सेवन नियमित किया जाए तो इससे आतों को बहतरी फायदा मिलता है और उस पी कबस की जितनी में आपकी पेट की समस्या है वो देखते ही देखते ही खतम हो जाती हैं अंगूर फायदमन है ऐलर्जी के लिए जी हां एक फल के कई फायदे हैं क्योंकि कुछ ऐसे घटक पाय जाते हैं जो दर्द जलन आदी में रहत देकर प्राकृतिक एलर्जी रोधी भूमिका निवाते हैं सामने तरह की एलर्जी को दूर रखने में अंगूर की मदद ली जानी चाहिए जी हां अगर आपका बजन ज्यादा है तो उसको कम करने में भी अंगूर आपकी बहुत मदद करता है अगर आप अपने को कम करने में मदद करता है साथ ही आपको फिट और एक्टी भी बनाए रखता है जी हां दिमागी क्रिया नवे में भी आपकी बहुत मदद करता है अंगूर नियमित अंगूर का सेवन दिमाग के लिए अच्छा है ये ब्रेन डिमेज के खत्रे से बचाता है इसके सेवन से आप free radicals का मुकाबला और अच्छी तरह के से कर सकते हैं अल्जाइमर से बचाओ में ये फल बहुत फायदमन्द है ये दिमाग में रख के परवा को बढ़ाता है जिहां skin cancer करप्राकर्टिक इलाज है ये तौचा को cancer के खत्रे से बचाने में भी अंगूर की परमुक भूमिका होती है ये तौचा को कई परिशाने उसे बचाय रखता है उधारन के लिए सूरे की हानिकार, अल्ट्रा वाविलेट कीरने तौचा के लिए बहुत नुकसान दायक है इसके दुश परभाव को अंगूर के सेवन से कम किया जा सकता है रेडियेशन के बचाव में भी आप अंगूर का इस्तमाल कर सकते हैं जैसा कि हमने पहले बता चुके हैं अंगूर तौचा को कई तरह की तकलिफों से बचाता है जिसमें से cancer भी एक है ये रेडियेशन से होने वाले खत्रों को भी तौचा से दूर रखता है तेरेपी आदि के दुरान जिसन रेडियेशन का सामना शरीर को करना पड़ता है वह बहुत ही खत्रनाक होते हैं आपको हम बता दें अंगूर मसल्स निर्मान में बहुत ही सायता करता है अगर अचानक आपको मसल्स डेमेज का सामना करना पड़ता है तो उपचार के साथ आहार में अंगूर का सेवन आवश्यक करें इसमें भरपूर मातरा में एंटी ओक्सिडेंट्स होते हैं जो अंगो को पुर्नेर निर्मान में मदद करते हैं ये जहरीले तत जैसे यूरीक एसिड की अतिक मातरा को भी शरीर से बहार निकाल देते हैं जी हाँ दर्द में भी इस्तमाद कर सकते हैं आप अंगूर का अगर आपको नियमित रूप से हाथ पेरों में दर्द रहता है तो आपके लिए अंगूर फायदमन ओशदी है अंगूर के दर्द नाशक गुणों के बारे में हम पहले बता चुके हैं इसलिए इसके खास गुणों के कारण इसका सेवन करना बहुत जरूरी है जी हाँ दोस्तों ये थी आज की जानकारी जिससे आपको पता चला